दोस्त, क्या आपके मोबाइल में भी अचानक से प्रचार आ जाता है और इससे आप बहुत ज़्यादा परेशान हो? तो इस वीडियो को ध्यान से देखना, ए टू जेड आपको पूरी जानकारी दूंगा और बिल्कुल सही तरीका आपको बताऊंगा, क्योंकि मेरे साथ भी ये दिक्कत हो रहा था और यूट्यूब मैंने ढेर सारा वीडियो देखा लेकिन कुछ फ़र्क नहीं पड़ा। बोलते हैं ये कर लो वो कर लो सही हो जाएगा, लेकिन कुछ नहीं हुआ। फिर मैंने मतलब बहुत ज़्यादा जब परेशान हुआ तो मुझे थोड़ा थोड़ा करके पूरा मतलब पता चला कि यार ये काम करना पड़ेगा तब जाके एड बंद होगा। तो वही चीज़ आपको बताऊंगा, जो मेरे साथ हो रहा था वही चीज़ आपके साथ हो रहा है। तो जो मैंने ट्रिक लगाया वही ट्रिक आप लगाओगे तो आपके मोबाइल में भी जो एड आ रहा है वो बंद हो जाएगा। देखो, इसके लिए सबसे पहला काम आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना पड़ेगा। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ आपको थ्री डॉट का ऑप्शन दिखेगा, थ्री डॉट पे क्लिक करना, हिस्ट्री पे क्लिक करना। हिस्ट्री पे क्लिक करोगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे देखो, आपने जो जो चीज़ सर्च किया होगा, जो भी चीज़ आपने यहाँ पे देखा होगा, यानी सर्च हिस्ट्री, वॉच हिस्ट्री, सब कुछ यहाँ पर आपको देखो यहाँ पे दिख जाएगा। मैंने पूरा क्लियर किया है इसलिए बहुत कम दिखाई दे रहा है। आपके फ़ोन में ना बहुत सारा होगा, इसी वजह से आपके मोबाइल में बहुत ज़्यादा प्रचार आ रहा है, अचानक से आ जा रहा है, ठीक। तो उसको क्लियर करना पड़ेगा। देखो, कई कई वेबसाइट ऐसी होती है ना जिनको आप परमिशन दे देते हो तो आपके मोबाइल को पूरा मतलब अपने हिसाब से हैंडल करने लगती हैं। जब मन करेगा ऐड दिखाएंगे, जो ऐड दिखाना वो दिखाएंगे, ऐसा वैसा ना। तो उसको हटा दोगे तो ऐड वो मतलब दिखा ही नहीं पाए, क्योंकि हमने वहाँ से क्लियर कर दिया, जो परमिशन दिया था वो हटा दिया, जो हमने वॉच किया था, सर्च किया था, सब हटा दिया। तो इसके लिए क्या करना है, यहाँ लिखा है क्लियर ब्राउजिंग डाटा, इस पर क्लिक करना है और ये तीनों टिक कर देना। और यहाँ लिखा है ऑल टाइम, इस पर क्लिक करना। और अगर ऑल टाइम नहीं है तो यहाँ ऑल टाइम का ऑप्शन दिख रहा है, ऑल टाइम पे सिलेक्ट करना, ठीक। उसके बाद नीचे क्लियर डाटा का ऑप्शन है, क्लियर डाटा पे क्लिक करना और यहाँ क्लियर का ऑप्शन आ रहा है, क्लियर पे क्लिक करना। पूरा हिस्ट्री यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। हिस्ट्री क्लियर हो जाएगा तो नब्बे परसेंट एड आना बंद हो जाएगा, क्योंकि इसी वजह से एड आता है कि हम दूसरे वेबसाइट पे चले जाते हैं, वहाँ परमिशन दे देते हैं और वो अपने हिसाब से एड डालना स्टार्ट कर देते हैं हमारे मोबाइल में, ठीक। तो ये काम ज़रूर करना, हंड्रेड परसेंट मतलब एट्टी परसेंट, अस्सी से नब्बे परसेंट एड आना बंद हो जाएगा। फिर यहाँ आपको फिर से थ्री डॉट पे क्लिक करना है और आपको नीचे मिलेगा सेटिंग का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना और आप नीचे आ जाओ, यहाँ मिलेगा साइट सेटिंग का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना। यहाँ मिलेगा कुकीज़ का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना और ये तीसरे वाले पे क्लिक कर देना। अगर पहले वाले पे होगा, दूसरे वाले पे होगा तो यहाँ से हटा के आपको तीसरे वाले पे क्लिक करना है। इतना काम करना। फिर आपको नीचे आना, यहाँ पे लिखा होगा पॉपअप एंड रिडायरेक्ट, इस पर क्लिक करना और ये अगर चालू है तो इसको बंद कर देना और अगर बंद है तो इसको चालू कर देना, ठीक। इतना काम कर लेना। और पॉपअप एंड रिडायरेक्ट के नीचे आपको मिलेगा ads का ऑप्शन, ए डी एस, इस पर क्लिक करना और ये अगर बंद रहेगा तो इसको इस तरह से चालू कर देना, ठीक। इतना काम कर लेना और उसके बाद अपने मोबाइल को स्विच ऑफ कर देना। स्विच देखो, पावर बटन से स्विच ऑफ वाला मत करना, जो पावर बटन दबाते ही दो ऑप्शन आता है ना, एक स्विच ऑफ आता है और एक रिस्टार्ट आता है। तो रिस्टार्ट वाले पे आपको क्लिक करके रिस्टार्ट कर देना है। तो आपके मोबाइल में धीरे धीरे एड आना बंद हो जाएगा, तुरंत नहीं बंद होगा। अगर एक मिनट में अभी दो एड आ रहा है तो एक मिनट में एक एड आएगा, फिर पाँच मिनट में एक एड आएगा, दो एड आएगा, इस तरह से धीरे धीरे दो तीन घंटे में एड आना ही बंद हो जाएगा। ये काम जरूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।